जिस तरह का घटना करम हो रहा है उस पर पूरे देश की निगाहे हैं क्या पीए मोदी को बीजेपी को डबल जटका लगा है एक खबर बिहार से जहां पासवान कहे रहे हैं कि सहयोगियों की चिंताओं पर ध्यान दे बीजेपी दूसरी तरफ योपी में SP, BSP और RLD का महा जिपंठर, हमारे साथ लगातार खास महमान भी बने हुए हैं, पिछले चरण में हमने कुछ महमानों से बात की थी, आए जल्दी से मैं एक बार संजे सिंग, जेडियो के जो हमारे महमान मौझूद हैं उनके पास चलती हूं संजे सिंग जी बिहार में क्या हो रहा है कहीं कुश्वाहा के बाद पास्वान भी पाला बदलने की फिराक में तो नहीं है नहा जी एंडिये हम लोग मजबूती से बिहार में हैं आधनिये रामिलास पास्वान जी की पाटी हम लोग के साथ है चिंता कभी से नहीं है एंडिये में all is well नहीं अगर all is well है तो चिराग पासवान क्यों कह रहे हैं कि बीजेपी सहयोगी की चिंताओ कुछ सुनी नहीं रही है वो तो ये तक कह रहे हैं गटबंधर नाजूक दौर से गुजर रहा है उपेंदर कुश्वाह की बाहर जाने के बाद देखिए चिराग जी को कुछ सिकाइट होगी जाहिर सी बात है राजडित में हम लों मां गटबंधर अंडिये में हैं तो निश्ची तोर पर कहीं न कहीं कुछ सिकाइट होगी उनकी दूर कर लिये जागे जहां तो उपेंदर कुश्वाह जी का बात है उपेंदर कुश्वाह जी का पेट में दर्दयार इलाइज करा रहे हैं पैर का उनको तो मैं साब कहना चाहता हूं कि मुखमंतरी का पद क कोई बाजार में नहीं बिखता है कि जाके खड़िले मुखमंत्री बनने के लिए बहुत मेहनत करना पड़ता है बिहार का सेवा करने का उनके अधिकार होना चाहिए लेकिन पास्वान जी को आप क्या रहे हैं कि वो धेरे रखें उनकी समस्याओं का समाधान होगा और उपें गड़ बंधन में क्या है अखिले जी एक बार रिपीट करें फोन कटके आवाद में अखिले जी अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं यूपी ने कॉंग्रस पार्टी की महा गड़ बंधन में क्या स्थिती है कॉंग्रस पार्टी है भी या नहीं नहीं ये तो आप लोग बता रहे हैं समयागा हम लोग बता देंगे यही इस्थिती अभी चार पांच राज्यों के चुनाव में आप लोग 36 गड़ में भी बताते थे लेकिन जो आप लोग संकाय बेक्ट करते थे वो नहीं हुआ उसका जस्ट डिवर्स हुआ और मैं आप और बता दू यही इस्थिती यह देखे लोग सवा का चुनाव नहीं है लोग सवा का चुनाव किंद्र में सरकार चुनने के लिए होता है और मदाताओं के नजर में किंद्र में किसे बिठाना है उसे नजर रखके चोट देते हैं 2009 के चुनाव में इसी प्रकार से बातें चल रही थी और हमें लोग कहा रहेते कि आप 15 सीव ज्यादा लड़ने लायक नहीं है हमें किस जीते हैं नहीं पर अगिलेश यादव कह रहे हैं कि स्कालिन भले ही करें पर मैं यह नहीं मानता ठीक है सबको अपना अपना दिकार है हम कब कह रहे हैं कि वो रावल गांदी हमारे पार्टी के कंडेट हैं वो जब चूनके गठवंदन या साथी मितर आएंगे हम लोग तैंक कर लेंगे पीम कौन बनेगा मैं तो सिर्फ यह बता रहा हूँ कि यह चुनाओ लोकसभा के पर सराज की स्तिति यह है कि से दो सीटे राइबरेली और अमेठी उस पर बीएसपी एसपी अपने उमीद्वार नहीं उतार रहा है बाती 38, 37 और 3 का फार्मिला बन गया है अब अगर कॉंग्रेस पार्टी के पास कोई और जानकारी है तो मैं स्वागत करूंगी अखिले ज राजें को चुनाव में भी बहुत फार्मूले फ्लोट हो रहते उस पर बहास हो रहेती आज बहास हमारे पर क्यों हो रही है चीक समझ में आखिलेश प्रताप सिंग के रहे हैं अरे हमारी बात छोड़िये हम तो तीन राज्जी जीत कर आए हैं अपनी चिंता कीजे अखिलेश प्रताप जी की बात को अखिलेश यादो जी गंभीरता से नहीं ले रहे हैं और 20 महीने पहले ही उत्तर प्रदेश में विधान सभा का चुनाओ गुआ था और विधान सभा के चुनाओ में राहुल गांदे जी और अखिलेश यादो जी दोनों लोग हाथ उठा करके कि उत्तर प्रदेश के दो अच्छे लड़के हैं और इन दो अच्छे लड़कों का साथ यूपी को पसंद है लेकिन उत्तर प्रदेश में क्या हश्र किया उत्तर प्रदेश ने विधान सभा के चुनाओं में कॉंग्रेस दहाई की आंकले में नहीं पहुच पाई और इसना ते छेत्रिय दल आज कॉंग्रेस पार्टी से अलग हो रहे हैं। आज की तारिख में एक महागट बंधन यूपी की सियासत में बन रहा है। मन चुका है। अब उसका सामना बीजेपी कैसे करेगी तब जब की पांच राज्यों में आप लोगों की हार हुई है। पर तीन बड़े राज्यों की अगर मैं बात करूँ और 2019 की टेंशन सामने है। राकेश जी। अब 25 साथ बाद ये पार्टियां साथ आई हैं ठीक रहेगा बीजेपी के लिए या दिली दूरस्त। और उसके बाद 1995 में एक दूसरे की जान के प्यासे बन गए थे। समाजवादी पार्टी के केडर के लोगों पर सेस्टी एक्ट लगाया गया था जिसकी बड़ी पृतक्रिया थी। और इसलिए जब 2012 में अखिले चादूजी की पड़कार बड़ी तो बले पार्टी के लिए अगर बीजेपी की मुश्किल हुई है अब 2019 के रण में कौन अपने पत्ते कैसे सामने रखेगा और कैसी हुगी लड़ाई दिल्चस्प जरूर होने वाली है लेकिन किसका पलड़ा भारी इसके लिए अभी और इंतिजार करना पड़ेगा बहुत बहुत शुक्रिया राकेश टुपाथी जी अकिलेश पिताथ सिंग जी और संजे सिंग साहब आप सबका वक्त निकालकर हमारे साथ इस चर्चा में जुणने के लिए आप हमारे साथ बने रहे हैं देखते रहे हैं आज की पड़ी खबर ये है एबीबी नियूज आपको रखे आगे